सोनी का मुबाइल हो कुई भी माडल हो या शार्प का कुई भी माडल हो यही तरीका है नेटवर्क एंट इंटरनेट पर क्लिक करना है ठीड़ के जी अस्वालेकुम दोस्तों क्या है मेरे सब चीक होंगे खेरियत से होंगे आज मैं आप लोगों को सुनी मुबाइल में एक ट्रेक बताने वाला हूं जो कि बहुत सारे कस्टमर रिक्वेस्ट कर रहे थे कि भाई इसमें हम बेलंस चिक नहीं कर सकते हैं जो कि आप स्टार वन त् यह तरीक आपना है वह आपको पूरा इंस्ट्रेक्शन ऊप फ़लो करना है जो जैसे मैं यह वीडियो में दिखाने वाला हूं अभी तो इंशाला आपका जो प्रॉब्लम है वह सौड़र जाएगा ठीक है तो तरीक बैसे मैं आपको दिखाता हूं जरार इस तरीका यह अगर आपका नहीं चल रहा मतलब एक्जेम्पल मैं इससे अभी मैं बेलंस चेक करने जा रहा हूं स्टार 136 इसमें डू का सिम काट फड़ा है तो डू अगर आप ऐसे करते हो तो इसके MMI कोड स्टार्ट इट मतलब आप चेक नहीं कर सकते हैं हम से आप चेक नहीं कर सकते हो बाला कर सकते हो 135 डाल करके अपने बेंसिन चेक कर सकते हो सेटिंग में जाके Network and Internet VerK क्लिक करना ए उसके बाद मोबाल सेट वर्क ओपन करना है advance में जाना है इधर आपका जो access point है इसको reset करके by default करो और फिर से इसमें download do इधर आपने पस्ट में name में do डालना है APN में आपने do internet डालना है do internet ठीक है उसके बाद इसको save करना है save करने के बाद back जाना है data enable करना है जो आपका net का balance check कर सकते है ठीक है यह जी यह आपका balance check करने का आगया तरीका कोई भी sony का mobile हो कोई भी sony का mobile हो कोई भी model हो xz1 हो 2 हो 3 वगएरा कोई भी model हो या sharp का कोई भी model हो यही तरीका है आपने access point में network का नाम डालना है अगर आप do use कर दे तो आपने do का नाम डालना है एतिसालाद का नाम डालना है इसके रावर कुछ भी नहीं करना है data enable करना है आपना internet का जो sim का data होता है वो enable करना है तो आप अपना balance easily check कर सकते हैं और कोई offer का code आप डाल रहे हो आप पर activate करने के लिए तो वो भी कर सकते हो easily so that's it guys I hope आप लोगों को ये वीडियो helpful लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो आगे शेर भी करें और चैनल सब्सक्राइब भी करें और हमारा भी support की जीगा थोड़ा सा और thank you so much for your love and support. Stay blessed everyone Allah आपेस